एक एक दिखावे के लिए गठबंधन टूटा है। सरकार में उनके औपचारिक रूप से मंत्री नहीं रहेंगे। नहीं, हरियाणा में कोई समीकरण नहीं है। हरियाणा में सीधी सीधी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच है। ये ज़रूर कहूँगा कि उनको एक ऐसी स्थिति में लाके छोड़ दिया गया है कि हार का ठीकरा जो है वो उनके सर पे फूट जाए।
पिछले 48 घंटों में जिस तरीके से हरियाणा की सियासत में काफ़ी बदलाव देखने को मिला है, हमारे साथ सांसद बृजेंद्र सिंह जी मौजूद हैं। आ, सर, किस तरीके से देखते हैं Bjp jjp जो कि दो दिन पहले एक साथ एक मंच साझा कर रहे थे और अब अलग अलग राह देखने को मिल रही है?
वो अलग राह सिर्फ एक दिखावा है, वो जो साथ था वो अभी भी ऐसे ही बरकरार है और उसका उदाहरण बिल्कुल सबके सामने है। जो विश्वास प्रस्ताव आज हरियाणा की असेंबली में पेश किया गया है, उसमें जिस प्रकार से jjp ने थ्री लाइन विप जारी करके अपने सभी विधायकों को ये निर्देश किया है कि वो उस अविश्वास प्रस्ताव में भागीदारी ना करें, ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से आ, सरकार को विश्वास प्रस्ताव में सुविधाजनक एक आ, रास्ता उससे निकल जाए, आ, उसका संकेतक है। तो एक एक दिखावे के लिए गठबंधन टूटा है। सरकार में उनके औपचारिक रूप से मंत्री नहीं रहेंगे, लेकिन जजपा अपनी बी और सी टीम जो भी है वो BJP की, उसका फ़र्ज़ वो पूर्ण रूप से उन्होंने आज भी निभाया है।
jjp एक बड़ी रैली हिसार में कर रही है सर। कल जिस तरीके से उनकी बैठक देखने को मिली, पर कई जो विधायक हैं वो बैठक में नहीं पहुंचे सर।
आप बड़ी रैली शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। मुझे विश्वास है कि आपके जो साथी हिसार में हैं उन्होंने बता दिया होगा कि वो आयोजन जो हो रहा है उसकी कैपेसिटी कितनी है, तो वो कितनी बड़ी हो सकती है उसका आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। बाकी जो आपने जिक्र किया वो स्पष्ट है, क्योंकि इस पार्टी का विखंडन भी निश्चित है, क्योंकि उनके जो एमएलएज हैं उनको पता है कि अब पार्टी के नाम पे तो ज़मीन पे वापस जाने का रास्ता नहीं है, तो हो सकता है वो अपने लिए कोई रास्ता दूसरे जो राष्ट्रीय दल हैं उसमें ढूंढ रहे हों। कुछ हो सकता है अभी भी उस उम्मीद में हों कि भले ही तीन चार महीने की, लेकिन आ, सरकारी कोई फीती अगर लग जाए मंत्री की, छोटे या बड़े की, आ, उस उस फिराक में हों। इससे ज़्यादा मैं इसमें कुछ नहीं देखता, क्योंकि ये पार्टी जो है इसका पतन तो हो चुका है और उसका उस, उसके ऊपर जो मोहर है वो आने वाले चाहे लोकसभा का चुनाव हो या असेंबली का चुनाव हो उसमें पूर्ण रूप से लग जाएगी।
सर, bjp jjp अब हरियाणा में अलग हो गए हैं, लोकसभा चुनाव नज़दीक हैं, कितना असर देखते हैं सर इसमें कि कितना आ, क्या कुछ राजनीतिक समीकरण जो आ, देखने को मिलेंगे सर हरियाणा में?
नहीं, हरियाणा में कोई समीकरण नहीं है। हरियाणा में सीधी सीधी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच है। जननायक जनता पार्टी को यदि कोई ये भी समझता हो कि वो कोई वोट काटने की स्थिति में भी रहेंगे तो वो नहीं रहेंगे। आप यहाँ भी देखिएगा, उनका वोट उसी प्रकार से आएगा जो 18-19 हलके उन्होंने राजस्थान में चुनाव लड़े थे असेंबली के, और वहाँ जो दुर्गति जो उनकी हुई थी उसी प्रकार का वोट उनको हरियाणा में मिलेगा, जिसका चुनाव पे किसी भी प्रकार का कोई असर नहीं होगा।
दोबारा से नई सरकार का विस्तार हो गया है, नए मुख्यमंत्री हरियाणा को मिले हैं नायब सिंह सैनी। आ, किस तरीके से सर देखते हैं मुख्यमंत्री manohar lal का कार्यक्रम और नए सीएम को सर?
नहीं, मेरी nayab saini जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, उनको बधाई। युवा हैं, मेरे साथ पाँच साल संसद में रहे और आ, मेरे उनसे निजी संबंध बहुत अच्छे हैं, तो इस नाते उनको बहुत बधाई। इस नाते भी कि वो एक कमेरे वर्ग से उठ के इतनी ऊंचाई पर पहुंचे हैं, तो सबको उम्मीद रहेगी कि वो एक अच्छा अपना कार्यशैली के माध्यम से अच्छे शासक के रूप में अपने आप को लोगों के सामने पेश कर सकें। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि जिस समय पे उन्हें ये पद सौंपा गया है, मैं जिम्मेदारी शब्द का इस्तेमाल नहीं करूंगा, जो पद सौंपा गया है इसका आज के दिन मायने कोई नहीं बचा है, क्योंकि कभी भी कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा तो बतौर मुख्यमंत्री वो क्या करेंगे, कुछ भी नहीं कर सकते। तो अब मुझे, मुझे समझ में नहीं आता कि मैं उनको बधाई तो दे रहा हूँ, लेकिन मेरी शुभकामनाएं उनके साथ हैं, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि उनको एक ऐसी स्थिति में लाके छोड़ दिया गया है कि हार का ठीकरा जो है वो उनके सर पे फूट जाए।
सर, ऐसी जो जानकारी भी आ रही है, हालांकि सोशल मीडिया पे ये बात चल रही है कि क्या दोबारा से आप विचार कर रहे हैं क्या BJP में जाने के पूर्ण विचार आप करते हुए नजर आ रहे हैं?
देखो, सवाल ही नहीं उठता यार। मैंने जैसे कहा कि मैं, मैंने कोई BJP किसी एक इंसिडेंट की वजह से या किसी एक नाराज़गी की वजह से कोई क्षणिक फैसला मैंने नहीं लिया था। मैं बहुत लंबा समय इसके बारे में सोचा है और मैं करीब ज़्यादा नहीं तो सात आठ महीने से तो कांग्रेस के ही संपर्क में हूँ। तो ऐसा नहीं है कि कोई ऐसी चीज़ थी कि कोई ऐसी एक विशेष घटना थी जिसकी वजह से मैंने छोड़ा है। तो वापस जाने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता किसी भी तरह से। बहुत सोच समझ के मैंने फैसला लिया था।
बहुत बहुत धन्यवाद सर Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थे सांसद बृजेंद्र सिंह, जिन्होंने सारी जो खबरें सोशल मीडिया पर चल रही थी उन पर विराम लगा दिया है कि वो कांग्रेस में हैं और कांग्रेस में ही रहेंगे। मेरे सहयोगी लक्ष्य के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak।